Hello everyone, I am Himachal Singh, welcome to the investment Ka Funda channel. मैं हमेशा आप लोगों को अवेयर करता रहता हूं कि जो Investment आप कर रहे हो, भले वो SIP है या फिर Lumpsum Investment है, जी, चाहे वो स्मॉल कैप फंड में है, मिड कैप में है, लार्ज कैप में है, फिर मल्टी कैप में है, यानी कि अलग कैटेगरी की स्कीम्स में है, लेकिन आपको अवेयर करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कहां पर आपको कितना रिस्क लेना चाहिए और कितने रिटर्न आपको वहां पर संभावित मिलने की उम्मीद है। तो आज आपको एक ऐसा डेटा दिखाने वाला हूं, यदि जो Lockdown लगा था, First Lockdown 23 March 2020 को, क्योंकि 22 मार्च को लगभग जो है जनता कर्फ्यू था, उसके नेक्स्ट डे से कर्फ्यू जो है अनाउंस कर दिया गया था, यानी कि Lockdown जो है अनाउंस कर दिया गया था। यदि उस समय पर आपने उस दिन 23 मार्च 2020 को 1 लाख रुपए किसी स्मॉल कैप फंड में लगाए होते, तो यहां पर 17 म्यूचुअल फंड स्कीम्स की जो लिस्ट है, लगभग साढ़े तीन साल का ये समय होता है, किसने कितना आपके जो 1 लाख रुपए को ग्रो कर दिया है। तो सबसे कम जिसने ग्रो किया उसको पहले देखेंगे और सबसे ज्यादा जिसने पैसा बनाया उसको बाद में देखेंगे। इससे पहले यदि आपने SIP में Investment किया है तब तो आपको डरने की, कोई चिंता करने की, देखने की जरूरत ही नहीं है। Investment आपका कंटिन्यू रहेगा, भले मार्केट ऊपर जाए भले मार्केट नीचे जाए। कोशिश ये करनी चाहिए, यदि मार्केट बहुत ज्यादा गिर गया है, 2 4 5% की कोई दिक्कत नहीं है, ये सब तो चलता ही रहता है। यदि मार्केट 15 20 25 30% गिरा है तो वहां पर आप Lumpsum करने का सोच सकते हो। ऐसी अपॉर्चुनिटीज होती हैं जब मार्केट 20-30% गिरता है तो वहां पर स्टॉक्स में डायरेक्ट Investment या फिर आप म्यूचुअल फंड में Lumpsum Investment कर सकते हो। तो 23 मार्च 2020 को फर्स्ट डे ऑफ Lockdown पर 1 लाख रुपए Investment किया तो सबसे कम जो रिटर्न बनाकर दिए हैं पहले उसको देखते हैं। यह SBI smallcap fund आपके 1 लाख रुपए कन्वर्ट कर दिए तीन लाख बासठ हजार तीन सौ अठहत्तर रुपए में। इसके बाद बंधन स्मॉल कैप फंड है, इसने तीन लाख अड़सठ हजार रुपए में कन्वर्ट कर दिया। अब देखिए साढ़े तीन साल में जो सबसे कम रिटर्न बनाकर दिए स्कीम ने, वहां पर भी आपके तीन लाख साठ हजार, तीन लाख अड़सठ हजार, यानी कि 3 गुना से भी ज्यादा केवल साढ़े तीन साल में आपके फंड की वैल्यू हो चुकी है। तो ये मैजिक ऑफ Investment को सोचने समझने की कोशिश कीजिए और Investment इनिशिएट कीजिए, और जो अप्स एंड डाउन है उनको कैसे ट्रीट करना है वो भी आपको समझने की जरूरत है। इसके बाद है इन्वेस्को इंडिया स्मॉल कैप 3,84,000 बन गए। इसके बाद सुंदरम स्मॉल कैप 4,07,000 बन गए। केवल 1 लाख रुपए Investment किए तो साढ़े तीन साल पहले, यदि 10 लाख करते तो इसको 10 से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, एक जीरो और लगा दीजिए, तो जितना आप गुड़ डालोगे उतना ही मीठा होने वाला है, ठीक है। इसके बाद डीएसपी स्मॉल कैप 4,14,846 रुपए। इसके बाद देखिए कोटक स्मॉल कैप 4,15,000 रुपए बन गए आपके जो 1 लाख रुपए आपने फर्स्ट डे ऑफ Lockdown 23 मार्च 2020 को Investment किया था और 29 नवंबर 2023 को आपने यदि विड्रॉ कर लिया या फिर इस दिन उसकी वैल्यू आपने जो है अपने म्यूचुअल फंड की चेक की है। इसके बाद यूनियन स्मॉल कैप ने 4,16,000 बना दिए हैं और जी टाटा स्मॉल कैप ने 4,18,527 रुपए बना दिए हैं। इसके बाद आईसीआईसीआई प्रू स्मॉल कैप 4,19,940 रुपए बना दिए हैं। इसके बाद फ्रैंकलिन इंडिया स्मॉल कंपनीज 4,30,000 रुपए बनाए हैं। तो 1 लाख रुपए की वैल्यू 4 लाख में कन्वर्ट हो गई, 4 गुना आपके पैसे हो गए 1 लाख रुपए के। इसके बाद देखिए एडलवेसिस स्मॉल कैप 4,37,990 रुपए। इसके बाद केनरा रोबेको स्मॉल कैप 4,44,000 रुपए। इसके बाद देखिए एचडीएफसी स्मॉल कैप 4,49,000 रुपए।
1 लाख के साढ़े चार लाख रुपए बन गए। तो मैं आपको इस वीडियो से डेटा से समझाने की कोशिश क्या कर रहा हूं कि आपको यह समझना है, जब मार्केट गिरे रिटेल इन्वेस्टर्स की मैक्सिमम की अभी भी मानसिकता वैसी है, मार्केट गिरा है तुरंत निकल जाओ, खत्म ना हो जाए, पैसा डूब ना जाए। बहुत सिंपल है, इतना सिंपल है, इसको बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड करने की जरूरत नहीं है। ये इतना सिंपल है, मान लीजिए आपके पास घर में सोना रखा हुआ है तो वो सोना तो सोना ही रहेगा। वो सोने का वेट यदि 100 ग्राम है तो मार्केट में सोने का भाव यदि 1 लाख रुपए हो जाए या 20,000 रुपए हो जाए, वो सोना जो 100 ग्राम आपके पास रखा है वो 100 ग्राम ही रहेगा। लेकिन यदि आपके अंदर कॉन्फिडेंस है कि सोने का भाव यदि आज 20,000 हुआ है तो मुझे और खरीद लेना चाहिए, आगे जाकर फिर ये 2 लाख 1 लाख रुपए हो जाएगा, तो ऐसा कॉन्फिडेंस आपके साथ, ये नॉलेज आपके पास है, तब आप म्यूचुअल फंड इक्विटी Investment से बहुत सारा अच्छा पैसा बना लोगे। इसके बाद देखिए bank of India small cap चार लाख पचास हजार रुपए और जी H S B C small cap चार लाख इकहत्तर हजार रुपए। और अब केवल दो टॉप के फंड बचे हैं, Nippon India small cap second last top में आता है पांच लाख चौदह हजार रुपए। अब डिफरेंस भी देखिए आप, तीसरे नंबर का जो टॉप से चार इकहत्तर और जी सेकंड नंबर पर पांच लाख चौदह हजार। Quant small cap fund number 1 रहा है लगभग इस साढ़े तीन साल के समय के पीरियड में, जो कि 23 मार्च 2020 को Investment किया 1 लाख रुपए और 29 नवंबर 2023 को निकाल लिया। तो क्वांट स्मॉल कैप ने 1 लाख रुपए के छह लाख चौरासी हजार एक सौ नवासी रुपए बनाए हैं, सबसे ज्यादा। सेकंड नंबर पर जो है निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप है पांच लाख चौदह हजार बने थे, तो छह लाख चौरासी हजार और पांच लाख चौदह हजार के बीच का भी आप गैप देखिए, और छह चौरासी से और लास्ट में तीन बासठ के बीच का गैप देखिए। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको केवल और केवल क्वांट स्मॉल कैप में निवेश करना है, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में निवेश करना नहीं। यदि 1 लाख के तीन, साढ़े तीन, चार लाख बन गए वो भी काफी है। हमें केवल रिटर्न के पीछे दौड़ना है, ये भी सोचना कई बार घातक हो सकता है, क्योंकि रिस्कोमीटर्स, फंडामेंटल्स, बाकी के रेशियोज भी कई बार देखना जरूरी इंपॉर्टेंट होता है। उनको देखिए, सोच समझ कर निवेश कीजिए। और कुछ अपने पोर्शन का यदि म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहे हो 10 रुपए, तो उसमें से कितना आपको स्मॉल कैप में कितना मैक्सिमम रिस्क में लगाना है ये आपको पता होना चाहिए। आप 5 रुपए लगा सकते हो, 3 रुपए लगा सकते हो या 8 रुपए लगा सकते हो। ये केवल और केवल आपके रिस्क और आपकी पॉकेट कितना अलाउ करती है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इस उदाहरण से आपको क्या समझ में आया कमेंट करके बताइए। और क्या आपने इस समय पर Investment किया था, भले ही वो म्यूचुअल फंड हो या फिर डायरेक्ट स्टॉक्स आपने खरीदे हो, क्योंकि यदि आपने स्टॉक्स भी उस समय खरीदे होंगे तो बहुत बहुत शानदार स्टॉक्स बिल्कुल बिल्कुल मिट्टी के भाव मिल रहे थे उस समय, तो उस समय पैसा लगाने का था। ऐसा समय कभी आए 30 40 50% मार्केट गिरे तो मैं तो ऐसे समय का इंतजार करता रहता हूं। अब आप सोचोगे कि ऐसा क्या सोचना, मार्केट गिरे तो अच्छा होगा। बिल्कुल, जब मार्केट गिरेगा तभी तो मौका है निवेश करने का। अच्छे भाव पर, महंगे भाव पर तो आपको हमेशा मिल जाएगा माल, अभी आप खरीद लो जाकर। लेकिन ऐसे बाजार में भी अभी जो मार्केट हाई पर चल रहा है, बहुत सारी अच्छी कंपनीज आपको अच्छे डिस्काउंट पर मिल रही हैं। यदि आप चाहते हो उनके लिस्ट में आपके साथ साझा करूं तो कमेंट कीजिए, उनकी लिस्ट भी मैं आपके साथ साझा कर दूंगा।
लेकिन लोगों को जो है ना बहुत जल्दी मनी बनानी होती है। यदि मैं इस तरह की वीडियोस लेकर भी आता हूं तो लोगों को लगता है कि नहीं, अरे हमें तो बहुत रिस्की और बहुत एकदम मल्टीप्लाई करने वाला स्टॉक या फिर मल्टीप्लाई करने वाला म्यूचुअल फंड बताइए। तो ये आपकी सोच पर डिपेंड करता है कि आपको बहुत ज़्यादा रिस्क लेकर बहुत जल्दी अमीर बनना है। कई बार बहुत ज़्यादा रिस्क लेना घातक हो सकता है। तो परसेंटेज ऑफ एलोकेशन अपना पहले से आपको पता होना चाहिए, कौन से स्टॉक्स कौन से म्यूचुअल फंड में आपको कितना परसेंटेज एलोकेशन देना है। मिलते हैं कल फिर एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।